नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका एक बार फिर अपने YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, e shram card वालों के लिए एक बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। यह बड़ी खबर e shram card की दूसरी किस्त को लेकर है। जैसे कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं, पहली किस्त का पैसा डेढ़ करोड़ श्रमिकों के खाते में ट्रांसफ़र किया जा चुका है। अब तीन करोड़ इक्यासी लाख श्रमिकों के खाते में सरकार की तरफ से दूसरी किस्त का पैसा कब भेजा जा रहा है, उसको लेकर जानकारी दी गई है। सरकार श्रमिकों के बैंक खाते में दूसरी किस्त का कब पैसा ट्रांसफ़र करेगी, इसको लेकर एक सूचना जारी की है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि इस तरह की हम नई नई जानकारियाँ आपके लिए लेकर हाजिर समय समय से होते रहते हैं। चलिए दोस्तों, अब आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए यहाँ पर हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं और आपको लेकर चलते हैं वीडियो के नोटिफिकेशन पर। श्रम कार्ड योजना एक बड़ी खबर है दोस्तों। सेकंड Installment, दूसरी किस्त कब आएगी, हज़ार रुपये की दोस्तों एक किस्त मिल रही है श्रमिकों को, जाने संपूर्ण जानकारी। अब दोस्तों यहाँ पर हम वीडियो को आगे बढ़ा लेते हैं। e shram card के लिए रजिस्टर श्रमिकों के खाते में सरकार द्वारा हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं। श्रम कार्ड बनवा चुके श्रमिकों को अब दूसरी किस्त का इंतज़ार है, क्योंकि अभी तक महज डेढ़ करोड़ लोगों को ही इसका लाभ मिल पाया है। वहीं बचे हुए श्रमिकों को खाते में योगी सरकार के द्वारा जल्द ही पैसा ट्रांसफ़र किया जाएगा। मिली जानकारी के मुताबिक तीन करोड़ इक्यासी लाख लोगों के खाते में योगी सरकार द्वारा जल्द ही हज़ार रुपये की रकम भेजी जा सकती है। किसे दोस्तों, किस महीने में मिलेगा दूसरी किस्त का पैसा? बताते चले कि विगत वर्ष के दिसंबर महीने में योगी सरकार ने ऐलान किया था कि 31 दिसंबर वर्ष 2021 से पूर्व श्रमिक ये श्रमिक कार्ड बनवा चुके लोगों को दिसंबर से लेकर मार्च तक पाँच सौ रुपये तक की रकम भेजी जाएगी। हालांकि अभी तक दूसरी किस्त के पैसे को लेकर सभी श्रमिक को मन में संशय बना हुआ है, संदेह बना हुआ है। ऐसे कयास लगा रहे हैं कि e shram card के दूसरी किस्त का पैसा 10 मार्च वर्ष 2022 नई सरकार का गठन होने के बाद ही मिल सकता है।
बता दें कि योगी सरकार के द्वारा 1 जनवरी 2022 से सभी e shram card धारकों के बैंक अकाउंट में हज़ार रुपये की रकम भेजी जा रही है। ये रकम दिसंबर तथा जनवरी माह को मिलाकर दी जा रही है। अर्थात सीधे सीधे कहे तो दिसंबर माह का पाँच सौ रुपये तथा जनवरी माह का पाँच सौ रुपये को मिलाकर श्रमिकों के खाते में हज़ार रुपये भेजे जा रहे हैं। कई श्रमिकों के मन में ये गलतफहमी बन रही है कि ये दूसरी किस्त का पैसा मिल रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। अभी श्रमिकों के खाते में योगी सरकार के द्वारा हज़ार रुपये भेजे जा रहे हैं, वो दिसंबर तथा जनवरी माह को मिलाकर भेजा जा रहा है। अभी e shram card धारकों के खाते में दूसरी किस्त का पैसा भेजने के लिए कोई तिथि निर्धारित नहीं की गई है। हालांकि ऐसा कयास लगा जा रहा है कि 10 मार्च के बाद ही किस्त आ सकती है। फिलहाल इसको लेकर कोई नई जानकारी सामने नहीं आई है। जल्द बनवाए e shram card. ऐसे कई श्रमिक हैं जिन्होंने अभी तक अपना e shramcard नहीं बनवाया है या फिर उनको इसके बारे में जानकारी नहीं है। ऐसी स्थिति में वो सरकार की तरफ से मिल रहे लाभ से वंचित हो जाएंगे, इसीलिए जल्द से जल्द अपना e shramcard बनवा लें, जिससे कि आपको इसका लाभ मिल सके। e shramcard का उपयोग आप कहीं भी कर सकते हैं। श्रम विभाग ने ज़रूरतमंदों को e shramcard का लाभ देने के लिए डाटा तैयार कर लिया है, जिससे अनुसार ही लोगों को राशि भेजी जा रही है। दोस्तों, यह थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आती है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा, ताकि और भी व्यक्ति इस जानकारी के बारे में जान सके और वह भी लाभ उठा सके। दोस्तों, यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। दोस्तों, लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब साथ ही बेल आइकन को प्रेस करेगा, क्योंकि ऐसी जानकारी लेकर हम आपके सामने समय-समय से हाजिर होते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।